हेलो दोस्तों, आइए जानते हैं पीयर शब्द का हिंदी में क्या मतलब होता है और इसे कहाँ यूज़ करते हैं। पीयर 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 का हिंदी होता है समान पदस्थ या मीन समान पद पे काम करने वाले, साथी, सहकर्मी, अमीर, नवाब, झांकना या ताकना। चलिए इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। She was rejected by her peer group. उसे उसके सहकर्मी समूह द्वारा अस्वीकार कर दिया गया। रिजेक्टेड मीन्स अस्वीकार करना, पीयर ग्रुप मीन्स सहकर्मी समूह। दूसरा एग्जाम्पल है, she started smoking because of her peer pressure. साथियों के दबाव के कारण उसने धूम्रपान करना शुरू कर दिया। स्मोकिंग मीन्स धूम्रपान। पीयर प्रेशर का मतलब है साथियों का प्रेशर या दबाव। यहाँ पे पीयर का मतलब है साथी। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।